हेलो मित्रों, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इसी कविता के साथ आज हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, हम अपनी प्रैक्टिस सेट की श्रृंखला को आगे बढ़ा रहे हैं और आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे होंगे और मेरे हर वीडियो में इतनी अच्छी, इतने अच्छे क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं कि आपकी बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस होने वाली है। ठीक है, तो वीडियो में अंत तक बने रहें यदि आप हिंदी की प्रैक्टिस सेट अच्छे से कंप्लीट कर रहे हैं तो। और शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन में इस बार क्वालिफाई होना है अपने को और इस बार आपको वर्ग तीन की प्राथमिक शिक्षक की नौकरी प्राप्त करना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। भाषा कौशल के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? भाषा कौशल के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है, आपको ये चारों कथन में से बताना है। ठीक है, भाषा पहला है, भाषा कौशल के विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान जरूरी है, तो ये बिल्कुल गलत है। ठीक है, विद्यालय में केवल, मैंने इसके पहले भी बताया था, केवल शब्द आया, नकारात्मक शब्द आ गया है, तो इसको थोड़ा ध्यान दे करके ही आपको उत्तर देना है। तो विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना, तो केवल वाला फिर कट जाएगा। ठीक है, ये दोनों कट गए। इसके बाद में इसके बाद में फिर तीसरा आया, बच्चे केवल सुनना बोलना पढ़ना केवल, फिर काट दीजिए इसको। ठीक है, इसके बाद में चौथा ऑप्शन जो है आपका, भाषा के चारों कौशल परस्पर अंतः संबंधित होते हैं। बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका, क्योंकि भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना बोलना पढ़ना और लिखना। तो ये चारों कौशल कहीं ना कहीं एक दूसरे से संबंधित हैं। ठीक है, सुनना बोलना पढ़ना लिखना, पहले सुनेगा फिर बोलेगा फिर पढ़ेगा फिर लिखेगा, ये चार कौशल अंतः संबंधित होते हैं, ऐसा ऑप्शन में पूछ लिया जाता है, तो गलत बिल्कुल आपको नहीं करना है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन, पाठ्य चर्चा सहगामी क्रियाएं जैसे गीत, संवाद, अंताक्षरी, भाषण भाषण, वाद विवाद आदि में सहायता सहायक है। तो इन सभी में संवाद, अंताक्षरी, भाषा, संवाद में क्या सहायक है, ये आपको उत्तर बताना है। तो पहला ऑप्शन देख पा रहे हैं आप, भाषा में साहित्य को समझने, दूसरा समय और श्रम की बचत करने, अधिक अंक प्राप्ति करने, और चौथा है शिक्षक के कार्यभार को कम करने। तो जो इसका उत्तर होगा ये होगा शिक्षक के कार्यभार को कम करने, क्योंकि ये सभी क्रियाओं से शिक्षक का कार्य कम हो जाएगा और बच्चा जल्दी सीख पाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी प्रदेश विशेष में बोली जाने वाली भाषा क्या कहलाती है? किसी प्रदेश विशेष में बोली जाने वाली भाषा जो होती है वो राष्ट्रभाषा कहलाती है या मातृभाषा कहलाती है, या तीसरा क्षेत्रीय भाषा प्रादेशिक भाषा कहलाती है, या अंतर्राष्ट्रीय भाषा कहलाती है। जो इसका उत्तर होगा सी होगा, प्रदेश में बोली जाने वाली जो भाषा होती है क्षेत्रीय भाषा या प्रादेशिक भाषा इसको हम कह सकते हैं। ठीक है, ये पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन, ठीक है, जरूर ध्यान दें।
देख पा रहे हैं क्वेश्चन, निम्नलिखित में से निगमन विधि में छात्र, तो आपको जब आपने परिभाषा आगमन विधि की पढ़ा होगा, निगमन विधि की पढ़ा होगा, तो इसमें नियम भी जो होते हैं, जैसे कि आगमन में आपको बेसिकली पता होगा कि आगमन में उदाहरण से हम नियम की ओर जाते हैं और जो निगमन होता है, निगमन में हम नियम से उदाहरण की ओर जाते हैं, है ना। तो वैसे ही यहाँ पे आपको उत्तर देना है, विशिष्ट से सामान्य की बात कर रहे हैं, तो जो निगमन विधि होती है उसमें हम विशिष्ट से सामान्य की ओर या फिर विशिष्ट से विशिष्ट की ओर या सामान्य से विशिष्ट की ओर या सामान्य से सामान्य की ओर, ये चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। तो जो इसका उत्तर होगा सी होगा, सामान्य से विशिष्ट की ओर निगमन विधि में हाँ छात्र जाता है। ठीक है, ये चीज़ों को आपको ध्यान से समझना होगा और नियम याद करने होंगे कि सामान्य से विशिष्ट की ओर निगमन में और विशिष्ट से सामान्य की ओर आगमन में। ठीक है, ये विधि से के अंतर्गत बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं ना। प्रैक्टिस श्रृंखला में मैं हर टाइप के क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ। ठीक है, आगमन विधि, निगमन विधि, सभी विधि हो या शैक्षणिक जितने भी शिक्षा शास्त्र है सभी के क्वेश्चन में, व्याकरण से संबंधित क्वेश्चन, सभी क्वेश्चनों को मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। तो प्रैक्टिस सेट को एक एक क्वेश्चन आपको लगाते हुए चलना है और हो सके तो आप अपनी एक छोटी सी शॉर्ट नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ठीक है, वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आने वाला हर दिन का वीडियो आपके पास में सबसे पहले पहुंच जाएगा। देखिए, विधि से अंतर्गत एक और प्रश्न है, निम्न में से इकाई विधि के सोपान कितने हैं? पाँच हैं, दस हैं, आठ हैं या दो हैं? तो जो इकाई विधि है ना, इकाई विधि के जो सोपान हैं वो पांच सोपान इकाई विधि के हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन देखिए, निम्न में से दल शिक्षण में शिक्षकों की संख्या कितनी होती है, है ना? तो शिक्षकों का अभाव होता है या केवल एक शिक्षक होता है, या शिक्षक एवं शिक्षिका दोनों ही पचास-पचास होते हैं, या एक से अधिक शिक्षक होते हैं। तो ऑप्शन में देख पा रहे होंगे नकारात्मक ऑप्शन है, तो इनको कट करते हुए चलना है, ये अतिशयोक्ति हो जाएगा। उसके बाद में जो चौथा ऑप्शन है एक से अधिक शिक्षक, तो एक से अधिक में एक से चार भी आ सकते हैं, एक से पाँच भी आ सकते हैं, एक से दस भी आ सकते हैं बच्चे के अनुसार। तो ये चीज़ों का आपको विशेष ध्यान रखना है, कॉन्सेप्ट ऐसे समझना है, उसके बाद में आपको उत्तर देना है। क्योंकि क्या होता है, हम लोग को दो घंटे वहाँ मिलते हैं, है ना, तो दो घंटे में आपको पूरा दिमाग लगाते हुए क्वेश्चन करना है, तो हर क्वेश्चनों को समझना है, उसके बाद में आपको उत्तर देना है। ठीक है, जल्द जल्दबाजी में क्या करते हैं हम लोग, बहुत जल्दी में क्वेश्चन करके आ जाते हैं और उसका फिर पछतावा हमें घर में आके आ, करना पड़ता है। ठीक है, तो ये चीज़ों को आपको थोड़ा ध्यान रखते हुए चलना है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। देखिए अगला क्वेश्चन कॉन्सेप्ट वाला है, समझते हुए चलना है और आप धैर्य रखें, बहुत जल्दबाजी में क्वेश्चन हो जाए ऐसा ना सोचें। ठीक है, मैं जो कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ वो समझते हुए चलें आप, बहुत ही अच्छी तैयारी हो जाना है आपकी। एक क्वेश्चन से रिलेटेड दस क्वेश्चन आपको बन जाएंगे। ठीक है, इसलिए धैर्य रखें आप, ये मत सोचिए कि जल्दबाजी में क्वेश्चन हो जाए हमारे, ये ना समझे। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन को समझते हैं आप।
भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो चारों ऑप्शनों को पढ़ेंगे हम। व्याकरण का ज्ञान भाषा प्रयोग की कुशलता का एकमात्र सुनिश्चित मानदंड है। दूसरा, मानक भाषा के प्रयोग पर अत्यधिक बल देना चाहिए। या तीसरा, बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। या चौथा देखेंगे हम, भाषा सीखना भाषा की कक्षा में ही संभव है। तो ये बिल्कुल, ये ऑप्शन को थोड़ा समझना है हमको। पहला ऑप्शन भी आपका कट हो जाएगा। व्याकरण का ज्ञान भाषा प्रयोग की कुशलता का एकमात्र सुनिश्चित, ये बिल्कुल एकमात्र केवल, ये ऐसे नकारात्मक ऑप्शन को अपने को पहले ही काट देना है, ठीक है। सेकंड ऑप्शन को काटना, काटना कैसे है, मानक भाषा के प्रयोग पर अधिक अत्यधिक बल देना है, तो ऐसी कोई भाषा पे आपको ज़्यादा बल देने की ज़रूरत नहीं है। फिर तीसरा ऑप्शन आप देखते हैं कि बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है, तो बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका ये, क्योंकि जन्मजात ही बच्चे में सीखने की, जो भाषा सीखने की क्षमता विकसित हो जाती है। फिर चौथा ऑप्शन देखिए, भाषा सीखना भाषा की कक्षा में ही संभव, ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, ये कहीं भी भाषा सीखी जा सकती है, ठीक है। तो ऐसे आपको ऑप्शन काटना आना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन, सही ऑप्शन पे आप जल्दी फोकस मत करिए, आप पहले ऑप्शन काटना सीखिए कि कैसे अपने को ऑप्शन काटना है, अपने आप उत्तर आ जाएगा आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है ये, ठीक है। उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी रचना के लिए उपयोगी सामग्री होगी। जो उच्च प्राथमिक स्तर है, देखो प्राथमिक स्तर के भी अलग अलग वो हैं, ठीक है। उच्च प्राथमिक स्तर मतलब हम पाँचवीं को ले लेंगे, ठीक है। तो इसमें श्यामपट्ट, स्लेट कार्ड, चित्र कथाएँ, ये तीनों ही उपयोगी सामग्री हो सकती हैं पाँचवीं के बालक के लिए, ठीक है। तो उच्च प्राथमिक स्तर, ठीक है, उच्च प्राथमिक स्तर हो गया पहली दूसरी, उसके बाद में उच्च प्राथमिक स्तर में हम चौथी पांचवी को रख सकते हैं, ठीक है। तो उसमें श्यामपट्ट का भी उपयोग होगा, स्लेट कार्ड का भी, और चित्रकथा है, मतलब इसका आंसर जो होगा सभी होगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन, इसके पहले मैंने वीडियो में आपको बता चुका था कि भाषा के कौशलों से क्वेश्चन आ सकते हैं। आपको क्या है, सेटों में क्वेश्चन मतलब पेपर देना है, जैसे शिफ्ट में पेपर होंगे तो अलग-अलग तरीके से उनको क्वेश्चन देना होगा, ठीक है। तो देख पा रहे हैं आप, भाषा से अंतर्गत, भाषा कौशल से अंतर्गत एक क्वेश्चन जरूर आएगा। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन दिया, भाषा विकास का द्वितीय चरण निम्न में से क्या है। तो बोलना, पढ़ना, लिखना, सुनना में आपको द्वितीय चरण बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको चरण बता दूँ क्रमशः। तो इसके जो चरण होते हैं, पहला सुनना हो गया, फिर उसके बाद अ, सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। मतलब कि ये पहला चरण, ये दूसरा चरण, ये तीसरा चरण और ये चौथा चरण। तो अब आपको यहाँ से आंसर दे देना है कि ये द्वितीय चरण पूछ रहा है, मतलब कि इस, इसका आंसर ये होगा बोलना, ठीक है।
अब क्वेश्चन देखिए, ध्वनि साम्य विधि द्वारा क्या होता है? ध्वनि में समानता रखने वाले शब्दों को एक साथ सिखाया जाता है, या दूसरा उच्चारण व हाव भाव सिखाया जाता है, तीसरा अनुकरण करना सिखाया जाता है, या चौथा नकल करना सिखाया जाता है। तो आपको मैंने पहले ही बताया था कि जब शिक्षा शास्त्र का आप क्वेश्चन कर रहे हैं और बड़ा ऑप्शन है तो आपको थोड़ा दिमाग लगाना है बड़े ऑप्शन में पढ़ के, है ना। पहले ही बड़ा ऑप्शन देख के आंसर यही है ऐसा नहीं करना है, मतलब कि आपको दिमाग लगाना है कि ये क्वेश्चन ऑप्शन आपका कह क्या रहा है, ठीक है। लगभग लगभग ऑप्शन आप दिमाग लगाएंगे, ये मान के चलिए ये मेरी ट्रिक है, ये होना ही है इसका उत्तर, ठीक है। तो चारों ऑप्शन इसके गलत, तीनों ऑप्शन इसके गलत हो जाएंगे, क्योंकि नकल करना गलत है, अनुकरण करना सिखाया जाता है ध्वनि साम्य से गलत है, उच्चारण व हाव भाव सिखाया जाता है ये गलत है। इसमें क्या होता है कि ध्वनि में समानता रखने वाले शब्दों को एक साथ सिखाया जाता है, ठीक है। तो इसका ये उत्तर होगा। देखिए पर्यायवाची मैं एक लेके आया हूँ, मैं ऐसे पर्यायवाची लाऊंगा जो कहीं आपको देखने नहीं मिलेंगे, ठीक है। मतलब ऐसे ही क्वेश्चन कहीं कहीं से पूछ लिया जाता है, तो प्रैक्टिस में ही ये क्लियर होती है, ठीक है। तो जितनी भी हिंदी की प्रैक्टिस सेट में आपको दे रहा हूँ पूरे पूरे लगा के जाइए, आप मान के चलिए कि आपकी बहुत अच्छी तैयारी यहाँ पे इस चैनल के माध्यम से होने वाली है, ठीक है। और वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि काटे ना, क्योंकि हर क्वेश्चन में बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है और बहुत ही अच्छे से मैं छाँट करके आपको क्वेश्चन देता हूँ। इसलिए आप हर वीडियो के क्वेश्चनों को देखें। प्रैक्टिस सेट जितनी हिंदी की पर्यावरण की बनती जा रही है, आगे गणित की भी बनेगी और हर विषय की बनेगी, तो आप हर विषय की प्रैक्टिस सेट इस चैनल के माध्यम से तैयार करें, बहुत अच्छी आपकी तैयारी होने वाली है। तो वीडियो को और अगर आपको जल्दबाजी में देखना है तो स्पीड बढ़ा करके वीडियो को आप देख सकते हो। तो क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द सहसा का पर्यायवाची शब्द है? अकस्मात, दुस्साहस, सचेत या अनल। तो ये सहसा का पर्यायवाची आपको बताना है। तो जो इसका उत्तर होगा, पहला होगा इसका उत्तर अकस्मात। अकस्मात क्या है? सहसा का पर्यायवाची शब्द है। कभी-कभी आपको क्वेश्चन घुमा कर के भी पूछ सकता है, कैसे? देखिए क्वेश्चन, निम्नलिखित में से असंगत बेमेल शब्द का चयन कीजिए। अब कैसे असंगत है वो आपको देखना है, ठीक है। उसने तो चार ऑप्शन दे दिया है, ठीक है। तो इसमें आपको छांटना है कि अनिल, वायु और पवन, ये तीनों ही क्या हैं? वायु के पर्यायवाची हैं। क्या है? वायु के पर्यायवाची हैं। परंतु ये जो अनल है, अनल वायु का पर्यायवाची नहीं है, तो ये असंगत हो गया। मतलब इसका जो उत्तर होगा आपका अनल होगा, ठीक है, अनल। अगले क्वेश्चन में आपको क्षितिज का अर्थ बताना है। निम्न में से क्षितिज का अर्थ क्या है? क्षितिज का अर्थ चारों ऑप्शन में से ढूंढना है आपको कि जो किसी का प्रतिनिधित्व करता हो, या दूसरा कहीं हुई बात को बार-बार कहना, या जो पिंड में जन्मता हो, जन, जनता है, ठीक है। या चौथा है वह स्थान जहां पृथ्वी पर पृथ्वी और आकाश मिलते दिखाई देते हैं, ठीक है। तो जो इसका उत्तर होगा यही होगा इसका उत्तर, वह स्थान जहां पृथ्वी और आकाश मिलते दिखाई देते हैं।
बताना निम्न में से कौन सा शब्द बहुब्रीहि समास का सही उदाहरण है? तो बहुब्रीहि समास का सही उदाहरण बताइए यहाँ पे। देहलता, नरनारी, पीताम्बर, लोकप्रिय। तो आपको जो उत्तर देना है इसका, इसका जो उत्तर होगा पीताम्बर। पीताम्बर ये बहुब्रीहि समास का सही उदाहरण होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कल्पित का विलोम शब्द क्या है? कल्पित का विलोम शब्द हो क्या है आपको बताना है। अनुमानित, बनावटी, अकल्पित या मिथकी। तो सीधा सीधा इसका जो उत्तर होगा सी होगा, अकल्पित। कल्पित का विलोम क्या होगा? अकल्पित। गतिमान का विलोम शब्द क्या है? गतिमान का जो विलोम शब्द है गतिहीन है। गतिमान का विलोम शब्द क्या है? गतिहीन है। देखिए संधि विच्छेद का एक संधि से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया हुआ है। हिमालय, हिमालय का संधि विच्छेद करना है आपको। हिमधन आलय, हिमधन आलय, हिम, देखिए हिमालय में दीर्घ संधि है क्योंकि इसमें बड़े आ की मा, आ, मात्रा माँ के बाद आ रही है, ठीक है। तो इसको तोड़ना सीखना है पहले। हिम धन आलय, आलय जुड़ा है और अ छपा हुआ जुड़ा है, इससे अ और आ से मिलकर के यहाँ पे आ बना है, ठीक है। हिमालय, हिमधन आलय। आपको इस टाइप के क्वेश्चन भी देखने मिलेंगे, ठीक है। देखिए वाक्य में प्यास बुझती है का निषेधात्मक बताना, इतना सरल क्वेश्चन। आप ये मान के चलिए कि ऐसे क्वेश्चन यदि आपने छोड़ दिया तो ये समझ लीजिए कि आपने अपने जो चैप्टर का या अपने पेपर का सरल क्वेश्चन छोड़ दिया। निषेधात्मक करना है बस आपको, प्यास ना बुझती है या प्यास बुझा सकती है ना, या फिर प्यास नहीं बुझती है या प्यास बुझाती, सबका अर्थ तो एक ही है, परंतु आपको शुद्ध शब्द बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो जो निषेधात्मक प्यास बुझती है का होगा वो प्यास नहीं बुझती है, ठीक है। ये निषेधात्मक यानी नहीं वाला वर्ड, ठीक है, नहीं वाले वाक्य बनाना है, परंतु उसने घुमा फिरा कर आपको बता दिया है, इसलिए आपको भी आंसर उसी टाइप से देना होगा। बताइए ज़रा आप, पहाड़ का पर्यायवाची क्या होगा? पहाड़ का पर्यायवाची, जो पहाड़ का पर्यायवाची होगा वो होगा इंदु, ठीक है। पर्यायवाची शब्द में हम पढ़ते तो हैं पर बहुत सारे लास्ट के वर्ड पढ़ नहीं पाते हैं ना, इसलिए आपको ध्यान देते हुए पढ़ना है। पर मैं कोशिश ये करूँगा कि प्रैक्टिस सेट में ऐसे पर्यायवाची लेके आऊँगा जो आपने कभी पढ़े नहीं हो, ठीक है, कभी नहीं पढ़े हो और पिछले एग्जामों में पूछे गए पर्यायवाची में ज़रूर लाऊँगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। पाठ्यक्रम निर्माण में सर्वाधिक महत्व किसे दिया जाना चाहिए, है ना? तो व्यक्तिगत विभिन्नता को, शिक्षक का कौशल, विद्यालय की व्यवस्था या छात्रों की आर्थिक स्थिति। तो आपको पाठ्यक्रम निर्माण में मेन जो महत्व देना चाहिए सर्वाधिक, वो देना चाहिए व्यक्तिगत विभिन्नता में, ठीक है। पाठ्यक्रम निर्माण में सर्वाधिक महत्व दिया जाना चाहिए व्यक्तिगत विभिन्नता का, ठीक है।
बताइए अब अगला क्वेश्चन फिर विधि से आ गया है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि विधियों से रिलेटेड क्वेश्चन आते ही जाते हैं, पर मैं ऐसे क्वेश्चन लेके आऊँगा जो आपको एग्जाम में घुमाते हैं, ठीक है। चलिए, परिभाषा में उदाहरण की ओर, ठीक है, ओ सॉरी, परिभाषा से उदाहरण की ओर, मतलब कि नियम से उदाहरण की ओर। मैंने आपको बताया था उदाहरण से अगर नियम की ओर जा रहे हैं तो वो हो गया अपना आगमन विधि, ठीक है, आगमन विधि हो गया। और यदि आप नियम से उदाहरण की ओर जा रहे हैं तो वो निगमन विधि हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें आप परिभाषा से उदाहरण की ओर जा रहे हैं, मतलब कि ये निगमन विधि की बात करता है, ठीक है, मतलब कि जो इसका आंसर होगा निगमन विधि होगा। क्वेश्चन देखिए, लिखना पढ़ने से पूर्व सीखना चाहिए, यह विचार किसका है? मिस हेलन पार्कहर्स्टन या फिर फोबेल या डाल्टन या लेडी मॉन्टेसरी। तो इसका जो उत्तर होगा आपका डी होगा, लेडी मॉन्टेसरी। लेडी मॉन्टेसरी ने कहा लिखना पढ़ने से पूर्व सीखना चाहिए, ठीक है। ये यह विचार जो है ये लेडी मॉन्टेसरी का है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी हिंदी की एक बोली है? हिंदी की एक बोली कौन सी है भाई? हिंदी की एक बोली है, आपको बता रहा हूँ, अवधी। क्या है? अवधी एक हिंदी की बोली। मैं जब क्वेश्चन आपको बताता हूँ तो उसके पहले ही ऑप्शन उत्तर आप दिमाग में सोच लिया करो, ठीक है। तो क्या होगा, एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी भी, है ना। और बार-बार इन क्वेश्चनों को देख जरूर ले, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे मैं छांट करके दे रहा हूँ, पुराने प्रश्न पत्रों से निकाल के दे रहा हूँ आपको, और कहीं ऐसे यूनिक प्रश्न हैं ये जो देखने जरूर मिलेंगे ही क्वेश्चन देखने, मैं ये गारंटी दे सकता हूँ, ठीक है। आप, अ, जब एग्जाम देने के बाद में आएंगे तो आप खुद ही बोलेंगे कि हाँ ये सर की जो, अ, प्रैक्टिस सेट देखे थे हमने, उससे बहुत हेल्प हम लोगों को मिलने, मिली है।